बदलते सफर के साथ आगे बढ़ गई अनुपमा और अनुच वही का वही खड़ा रहे गया नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका आपके अपने चैनल हंगरी स्पिरेट्स में हंगरी स्पिरेट्स देख रहे सारे दर्शकों का मैं अनुच शर्मा दिल से स्वागत करती है नया प्रोमो अनुपमा का देखा दिल भराया मान की ये सिचुएशन जो है पता तो थी हम सब को पहले से मगर फिर भी एक उमीद थी कि शायद ये ना हो मगर ये हो गया और ये बहुत बैटरमेंट के लिए हुआ है ये भी आपको बता दो क्योंकि इसमें भी बहुत मज़ा आने बाला है बात करते हैं नए प्रोमो की पहले वही दिवेदन जिनोंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्रिपया कर लिजे साथ में जोश्कों बेल आइकोन दबाईएगा ताकि आपको मरे वीडियोस के नुक्रिटकेशन मिलते रहे बदलते सफर में बदलते समय में अनुपमा ने अपने आपको बदल दिया फिर भी नहीं बदल पाई प्रोमो में कुछ इस तरह से है कि आपने देखा होगा अगर जिनोंने नहीं देखा उनके लिए बता देती हूँ कि आशा भवन सेवा आश्रम में अनुपमा है तो definitely अनुपमा केर टेकर ही होगी क्योंकि वो सबका ध्यान रखती है अगर ना भी केर टेकर हो तो तब भी अनुपमा केर टेकर ही रहती है तो अनुपमा वहाँ पे अपने से बड़े बज़ुर्गों का ध्यान रख रही है उनकी सेवा कर रही है उसने एक आश्रम बनाया है और ये पक्का है कि अनुपमा ये सारी जंग जीतने के बाद अब सेवा ही करना चाहती क्योंकि वही उसका धर्म है तो वहाँ पे ही दो बज़ुर्गों के बीच में वही मेचोर लग प्यार है मगर उस प्यार को नाम देने से डरते हैं तो यहाँ पे ही पता चलता है कि आज भी अनुपमा के दिल में अनुच के लिए प्यार है अपनी बेटी के लिए प्यार है तो उसी प्यार के साथ वो दूसरों की सेवा भी कर रही है और वहां पे वो जब उनकी शादी करवाते हैं कि आज आशा भवन में शादी होगी जो प्रोमो में दिखाया गया उसी की बात कर रही हो तो वो शादी होती है और उस इंसान जिसकी शादी होती है उल्ड कपल है उन यही गाना शुरू होता है तो यही गाना अनुझ के उपर है अनुझ मैंटल एसालम में है वहाँ पे एक तरफ अनुपमा खिला गुलाब पकड़ती है और आखों में आसु है दूसरी तरफ अनुझ मुर्जाय हुए गुलाबों के साथ है तो बड़ा ही अच्छा प्रोमो है लीप ले ली गई है जो दिखाया जा रहा है उसके इसाब से हम कह सकते है अब एक नया सफर अनुपमा का हमें दिखेगा तो हो जाए तयार इस नया सफर के लिए मिलकर देखेंगे मिलकर बात करेंगे प्यूंकि मान का प्यार अभी भी कायम है ये प्यार खतम नहीं हुआ है ना ही होगा क्या कहते हो आप इसके बार भी कमेट कीजेगा देखते रहिए चैनल हंगरी स्पिरिट्स थैंक सो मच